सब पूंजीपतियों की सरकार है, सब धक्केशाही चल रही है, ये भी धक्केशाही चल जाएगी तो क्या कर सकता है आम आदमी? तो क्या कर सकता है आम आदमी के तो हाथ तब जोड़ते हैं जब वोट चाहिए होते हैं, और तो कुछ होता नहीं है आम आदमी के लिए। साहब ने तो ये बोला था कि सड़क सीधी जाएगी, अब सड़क सीधी कितनी जा रही है वो आप देख लो। प्लान तो कागजों में इतने बड़े बड़े हैं और काम ये हो रहा है कि सड़क सारी टेढ़ी मेढ़ी चल रही है, जो जैसे है धक्काशाही चले जा रही
एक एक फुट का थड़ा भी तोड़ दिया इन्होंने लोगों का। आज किसी पूंजीपति की 10 फुट की बिल्डिंग पूरी छोड़ी जा रही है, हम उसके खिलाफ आज इकट्ठे हुए हैं। पूंजीपतियों ने फिर से इस पे कब्जा कर लिया है, 10-10 फुट आगे आके सड़क पे कब्जा कर लिया है।
बीजेपी को वोट दिया था ये सोचकर कि सब कुछ निष्पक्ष होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा, ऐसा कहना है panipat के इन लोगों का। दरअसल panipat में असंध रोड से गोहाना रोड तक की ये सड़क बन रही है, जो काफी चौड़ी भी बनने वाली है। इतना ही नहीं, इस सड़क के बनने से लोगों को काफी फायदा भी होगा। स्थानीय लोगों का कहना है कि सड़क बन रही है, अच्छा है, लेकिन ये भेदभाव क्यों? उनका कहना है कि सड़क को चौड़ा करने के लिए यहाँ जितने भी घर हैं उनके आगे बने थड़ों को तोड़ा गया ताकि सड़क को बिल्कुल सीधा बनाया जा सके। लेकिन इसी बीच एक घर जिसने कई फुट तक कब्जा कर रखा है उसे नहीं तोड़ा गया, बल्कि जो नाले बनाए जा रहे हैं उसकी ही दिशा मोड़ दी गई, जिसका वो विरोध कर रहे हैं।
ये जो इरिगेशन डिपार्टमेंट की सड़क थी जो बाल विकास के आगे से निकलती हुई जाटल रोड पे जाएगी, इस पे पहले भी एक बार तोड़ा-फोड़ी हो चुकी है, सारी बिल्डिंग्स तोड़ दी गई थी। उसके बाद फिर कुछ लोगों ने, कुछ पूंजीपतियों ने फिर से इस पे कब्जा कर लिया है, 10-10 फुट आगे आके सड़क पे कब्जा कर लिया है। तो हम जब भी प्रशासन के पास गए, और तो और मैं विज साहब के पास भी गया, उन्होंने कहा एक इंच किसी की नहीं छोड़ूंगा, सबकी तोड़ी जाएगी, सबकी बनाई जाएगी। जब इन्होंने सीवर डालने स्टार्ट किए तो एक एक फुट का थड़ा भी तोड़ दिया इन्होंने लोगों का। आज किसी पूंजीपति की 10 फुट की बिल्डिंग पूरी छोड़ी जा रही है, हम उसके खिलाफ आज इकट्ठे हुए हैं, जिसकी वीडियो पूरी आपके सामने है, सब कुछ प्रशासन की मिलीभगत आपके सामने है। 10 फुट की वीडियो आप पूरी देख सकते हैं कि पूरी सड़क ही टेढ़ी कर दी गई है एक पूंजीपति को बचाने के लिए, सीवर भी टेढ़ा कर दिया गया।
सीवर भी टेढ़ा कर दिया गया था, वो दिखा दो आप उसमें।
तो हमारी सिर्फ प्रशासन से, मीडिया से, आपसे यही अपील है कि इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा आप फैलाएं कि न्याय हो सबके साथ। अगर लॉ है तो सबके लिए है, एक समान होना चाहिए। विधायक साहब ने उस टाइम मुझे ये कहा था कि कोई भी टेढ़ा टेढ़ा कुछ भी नहीं जाएगा, बिल्कुल सीधा जाएगा सारा काम। आज कोई सुनने को तैयार नहीं है। जिससे हमने बात की जेसीबी वाले से, जेई से, वो कह रहे हैं बुलाओ जी मीडिया, हमें तो यही बोला गया है कि इनकी कुछ नहीं तोड़ा जाएगा, बिल्कुल ऐसे तिरछी करके सड़क बना दो, वैसी सड़क बनाई जा रही है। अब ये देख लो जी, बीजेपी को हमने भी वोट दिए थे, इसीलिए दिए थे कि निष्पक्ष फैसला होगा, लॉ आएगा, सब जगह एक सा आएगा। पर आज हम बीजेपी का भी हाल देख रहे हैं, यही हाल है जो पहले हुआ करता था। इसके बाद अगर इसको नहीं छोड़ा, इसको छोड़ दिया जाता है तो इसके बाद कोई भी नहीं तोड़ने देगा। आगे लोग तैयार बैठे हैं कब्जा करने के लिए, सब कुछ करने के लिए। इवन देन मैं भी अपनी ग्रीन बेल्ट बना के 8-10 फुट आगे लाऊंगा।
ग्रीन बेल्ट तो कम से कम गवर्नमेंट ने अब मॉडल टाउन में जहाँ विज साहब का घर है वहाँ दस दस फुट की ग्रीन बेल्ट है आगे। हमारी चार फुट की ग्रीन बेल्ट नहीं छोड़ी गई, वो भी तोड़ दी गई। ये कम से कम चौवन फुट सड़क है सर, मौके पे कागजों में चौवन फुट है। कानून सबके लिए सेम हो, कानून सबके लिए सेम हो, मैं ये चाहता हूँ प्रशासन से। नहीं तो दस दस फुट सब बढ़ा लेंगे आगे, देखा देखी कोई दस बढ़ाएगा, कोई पंद्रह बढ़ाएगा, कोई कुछ करेगा, कोई कैसे। अब ये सब जो इतने लोग इकट्ठे हुए हैं आपके सामने, ये सब भाई यही आवाज़ लेके तो इकट्ठे हुए हैं। हमने बोला है वो रोकने को तैयार ही नहीं है, कोई आने को तैयार नहीं है, कोई प्रशासन का आदमी आने को तैयार नहीं है। वो जो एक इनकी तरफ से सड़क बनाने वाला जो ठेकेदार था, मैंने उससे नाम पूछा, वो कह रहा है जाके अपने एरिया के एमसी से बात करो, विज साहब से बात करो। अब इसके बाद तो मैं सीएम विंडो पे तो डाल ही आऊँ, सीएम विंडो की कंप्लेंट की कॉपी मैं आपको दे दूंगा, सीएम विंडो पे जाऊँगा, मैं काम को सीधे तरीके से जब तक नहीं होगा मैं नहीं होने दूंगा।
लोगों का कहना है कि कानून सबके लिए एक होना चाहिए। पूंजीपति का घर होने के चलते इसको नहीं तोड़ा गया, बल्कि इसने सबसे ज्यादा अतिक्रमण किया हुआ है। लोगों का कहना है कि आज तो उन्होंने काम को रुकवा दिया है, अगर इसे नहीं तोड़ा गया तो वो इसकी शिकायत सीएम विंडो पर भी करेंगे।
विज साहब ने तो ये बोला था कि सड़क सीधी जाएगी, अब सड़क सीधी कितनी जा रही है वो आप देख लो, आठ फुट सड़क मुड़ रही है। हाईवे बनना है, ये कह रहे हैं कि सीधा जाटर रोड को निकलेगी जाके, ये सीधा गोहाना रोड को निकलेगी। प्लान तो कागजों में इतने बड़े बड़े हैं और काम ये हो रहा है कि सड़क सारी टेढ़ी मेढ़ी चल रही है, जो जैसे है धक्काशाही चले जा रही है। अब हमारी तो यही गुहार है कि इसको सीधा करा दो, हमें क्या मतलब है, आप सीधा करा दो, सड़क सीधी हो जाएगी, दूर तक दिखेगी, हाईवे बन जाएगा, अच्छा लगेगा सबको आने जाने में, देखने वालों को सब चीज़ें सुविधा अनुसार हो जाएंगी आपको ना। तो ये है बस। अब अभी तो काम रोक देंगे, कोशिश करेंगे कि काम रुक जाए, बाकी सर सब पूंजीपतियों की सरकार है, सब धक्केशाही चल रही है, ये भी धक्केशाही चल जाएगी तो क्या कर सकता है आम आदमी, तो क्या कर सकता है आम आदमी के तो हाथ तब जोड़ते हैं जब वोट चाहिए होते हैं, और तो कुछ होता नहीं है आम आदमी के लिए ना। तो सिर्फ गुजारिश यही है कि अभी काम रुकवा के काम को सीधा करा दिया जाए, चाहे विज साहब कराएँ चाहे डीसी साहब कराएँ। हम कोशिश करेंगे कि शाम तक सीएम विंडो पे कंप्लेंट फाइल कर दें और उसकी कॉपी मीडिया को सौंप देंगे, फोटो वोटो वीडियोज़ हैं हमारे पास, वो दिखा देंगे वहाँ सीएम विंडो पे। आगे की कार्रवाई प्रशासन जानेगा जैसे करेंगे, नहीं तो टेढ़ी बनेगी तो फिर क्या कर सकते हैं सर उसके लिए तो।
विरोध कर रहे लोगों का कहना है कि वो इस बारे में विधायक प्रमोद विज से भी मिले थे। उन्होंने कहा भी था कि वो एक इंच भी अतिक्रमण नहीं होने देंगे, सीधी सड़क बनेगी, लेकिन फिर भी इसे नहीं तोड़ा गया।
परेशानी तो यही है जी, प्रशासन सभी के साथ एक ही जैसा करे भाई, सभी की जब टूट गई है तो एक बंदे का भी वो ना रखना चाहिए भाई, प्रशासन सभी के लिए एक जैसा होना चाहिए। मेरी तो यही अपील है प्रशासन से कि भाई सभी के एक ही समान देखा जाए, सभी को एक समान समझा जाए और सभी की रोड भी सभी के लिए बराबर है जी, सभी के हित में है। तो इसलिए प्रशासन से ये गुहार है कि भाई इसका ठीक हिसाब से काम किया जाए।
गुस्साए लोगों का कहना है कि अब वो इसकी शिकायत सीएम विंडो पर करेंगे ताकि सड़क को बिल्कुल सीधा बनाया जा सके, जो सबके लिए अच्छा होगा। आप इस वीडियो को लेकर क्या कुछ सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। वॉइस ऑफ panipat के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।